हाय फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं कार्डिगन का डिजाइन लेकर आई हूँ, आप सबके साथ शेयर करूँगी। देखिए इस डिजाइन को, ऐसे इसको स्वेटर पर भी डाल सकते हैं, बहुत प्यारा डिजाइन है ये। देखिए इसको पीछे की तरफ से ये इस तरह दिखेगा और सीधे की तरफ से इस तरह देखिए। तो आज इसी को हम आप सबके साथ शेयर करेंगे। तो अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए शुरू करती हूँ इस डिजाइन को बताना। देखिए ये सीधा उल्टा दो सिलाई बुन लिए। अब यहाँ पर देखिए इसको, ये पहला फंदा है और यहाँ पर हम दो को एक करेंगे, ये सीधे की तरफ से। अब यहाँ से हम डिजाइन शुरू कर रहे हैं तो ये यहाँ पर हम दो को एक कर दिए। अब इसको देखिए एक दो तीन चार, ये चार फंदा हम उल्टा बुन लिए। अब यहाँ पर इसको देखिए धागे अपने तरफ रखेंगे और एक फंदा ये देते हुए इसको बुनेंगे सीधा, फिर धागे पीछे और इसको ऊपर से ऐसे बुनेंगे, उल्टा बुनेंगे। देखिए इस तरह एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा हो गया। अब यहाँ पर हम तीन को एक करेंगे उल्टे की तरफ से। ये देखिए सीधे के तरफ से उल्टा तीन फंदा बुन के हम एक करेंगे तीन को लेकर, ये देखिए इस तरह। फिर यहाँ पर एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा हो गया। और फिर धागे हम अपने तरफ रखेंगे और इस फंदा में ये फंदा देते हुए बुनेंगे इसको इस तरह। फिर यहाँ पर ये देखिए इस तरह ऊपर से ये धागे को लेकर आएँगे ऐसे इस तरह। अब यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा हो गया। अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे और फिर धागे पीछे और इसको सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। अब पीछे की तरफ देखिए इसको, पीछे की तरफ सारा हम फंदा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे इस तरह, इस तरह बुन के कंप्लीट करेंगे सारे फंदे को।
अब देखिए ये सीधे के तरफ, ये पीछे का रो पूरा कंप्लीट हो गया उल्टा बुन के। अब पीछे सीधे की तरफ से देखिए, अब फिर हम यहाँ पर ये फंदा हम इसी तरह ले लिए किनारे का फंदा। यहाँ पर देखिए ये दो को एक करेंगे किनारे पर और एक दो तीन, ये तीन फंदा उल्टा हो गया। अब यहाँ पर देखिए ये धागे पीछे और एक फंदा सीधा बुनेंगे। इसके बाद फिर धागे अपने तरफ और इस फंदा में फंदा देते हुए हम इसको बुनेंगे इस तरह। फिर धागे अपने तरफ, अब इस फंदा में ये फंदा देते हुए इसको सीधा बुनेंगे। फिर धागे अपने तरफ और एक दो तीन, ये तीन फंदा सीधा उल्टा बुन लिए। अब यहाँ पर देखिए इसको ये तीन फंदा को एक करेंगे। अब फिर यहाँ पर एक दो तीन, ये तीन फंदा उल्टा बुन लिए। अब यहाँ पर फिर धागे पीछे, इस फंदा को हम सीधा बुनेंगे, फिर धागे अपने तरफ और इस फंदा में फंदा देते हुए इसको बुनेंगे इस तरह। ये देखिए, फिर धागे अपने तरफ, अब इस फंदा में इसको इस तरह बुनेंगे। अब फिर धागे अपने तरफ और एक दो तीन, ये तीन फंदा उल्टा बुन लिए। अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे, इस किनारे दो को एक करेंगे और इस किनारे भी दो को एक करेंगे। बीच में हम तीन को एक करेंगे और दोनों साइड किनारे पर हम दो को एक करेंगे। अब पीछे की तरफ से ये पूरा रो उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे इस तरह।
थाना के देखो में चौदह लाख।
अब ये देखिए सीधे की तरफ है, पीछे के रो ये कंप्लीट हो गया। अब सीधे की तरफ से हम इस तरफ बुनेंगे, फिर यहाँ पर धागे अपने तरफ और किनारे पर दो को एक करेंगे यहाँ पर, और फिर यहाँ पर देखिए एक दो। अब तीसरा रो सीधे की तरफ से यहाँ पर हम दो उल्टा बुनेंगे और यहाँ पर दो को एक कर दिए, फिर दो उल्टा बुन लिए। अब यहाँ पर फिर धागे पीछे और इसको देखिए एक दो, यहाँ पर दो फंदा सीधा। अब इस फंदे में देखिए एक दो तीन चार पाँच छ सात, एक फंदा में हम सात फंदा निकालेंगे। उसके बाद ये दो फंदा सीधा, फिर दो फंदा उल्टा, और फिर अब यहाँ पर हम बीच में तीन को एक करेंगे इस तरह। ये देखिए, ये तीन को एक कर दिए, फिर यहाँ पर एक, दो, ये दो फंदा उल्टा, फिर धागे पीछे और दो फंदा ये सीधा हो गया। अब इस फंदे में हम देखिए फिर इस तरह निकालेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, एक में सात फंदा निकाल लिए। अब फिर ये दो फंदा सीधा और धागे अपने तरफ और दो फंदा उल्टा, और फिर अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे इस किनारे इस तरह। अब दो को एक कर दिए, फिर ये किनारे का है तो इसको सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। और पीछे की तरफ से इसको देखिए इस तरह बुनेंगे, ये सारा फंदा उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये एक फंदे में सात फंदे निकाली थी, इसको देखिए अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, इस सात फंदे को भी हम उल्टा ही बुनेंगे। पीछे के रो पूरा उल्टा बुन के इसी तरह कंप्लीट करेंगे। ये देखिए पीछे के रो ये उल्टा बुन के कंप्लीट हो गया। अब सीधे के तरफ देखिए, इसको सीधे के तरफ से अब यहाँ पर हम दो को एक कर देंगे। यहाँ पर ये देखिए दो को एक कर दिए और फिर अब एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, बाकी इन फंदे को हम सीधा सीधा बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये ग्यारह फंदा हम सीधा बुन लिए। अब यहाँ पर फिर धागे अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर यहाँ पर तीन फंदा को हम एक करेंगे इस तरह। ये देखिए तीन को एक कर दिए, फिर यहाँ पर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागे पीछे ये बाकी फंदा हम सीधा सीधा बुनेंगे इस तरह। अब देखिए यहाँ पर एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदा को एक करेंगे और ये किनारे का फंदा है तो इसको सीधा बुन के कंप्लीट कर लिए। फिर पीछे की तरफ से पूरे ये रो उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए पीछे का रो पूरा कंप्लीट हो गया उल्टा बुन के। अब सीधे की तरफ से देखिए, अब यहाँ पर ये एक फंदा हम इसी तरह ले लिए और ये दो को एक कर देंगे यहाँ पर। ये देखिए ये दो को एक कर दिए। अब इन सारे फंदे को हम सीधा सीधा बुनेंगे इस तरह।
ये बहुत ही आसान है डिजाइन, आप एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए ये सारे फंदे सीधा सीधा बुन लिए यहाँ से यहाँ तक। अब धागे अपने तरफ और तीन को एक करेंगे इस तरह, फिर धागे पीछे और ये सारे फंदे हम सीधा सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये सारे फंदे सीधा बुन लिए। अब यहाँ पर दो को एक करेंगे और ये किनारे का है तो इसको इसी तरह बुनेंगे सीधा सीधा। अब यहाँ पर पीछे की तरफ हम सारे रो उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये पीछे के रो कंप्लीट हो गया। अब सीधे की तरफ से ये देखिए पूरा ये कंप्लीट है। अब यहाँ से हम दूसरा डिजाइन निकालेंगे। ये देखिए इस तरह ये किनारे का फंदा है तो बिना बुने हुए ले लिए। अब यहाँ पर देखिए धागे अपने तरफ, अब दो को एक करेंगे यहाँ पर, जैसे यहाँ पर निकाली थी शुरू में, और फिर अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे दूसरा ये डिजाइन। तो यहाँ पर दो को एक कर दिए। अब यहाँ पर एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा, फिर धागे अपने तरफ ही रखेंगे और इसको इस तरह निकालेंगे, फंदा देते हुए बुनेंगे, फिर धागे पीछे एक फंदा, ये देखिए एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा, और फिर यहाँ पर हम तीन को एक करेंगे इस तरह। और फिर देखिए एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा, फिर धागे अपने तरफ रखेंगे और यहाँ पर फिर एक फंदा देते हुए बुनेंगे इसको सीधा, और इसको हम ऊपर से फिर इस तरह बुनेंगे। एक दो तीन चार, ये चार फंदा उल्टा हो गया। अब ये किनारे का दो फंदा है तो इसको हम दो को एक करेंगे और फिर ये किनारे का सीधा सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। अब ये पीछे के रो पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये कंप्लीट हो गया पीछे के रो उल्टा बुन के। अब यहाँ से हम इसी तरह इसको दोहराते हुए बुनेंगे, इसी तरह रिपीट करेंगे और ये डिजाइन अपने आप निकलते जाएगा। ये देखिए इस तरह, तो ये इस तरह दिखेगा बनके। ये देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है ये डिजाइन। तो उम्मीद करती हूँ आप सबको ये डिजाइन पसंद आया होगा। तो अभी तक हमारे चैनल को आप आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और स्वस्थ रहें, खुश रहें। फिर मिलती हूँ मैं कुछ नई डिजाइन लेकर आप लोगों के साथ।